दोस्तों, आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक ख़राब led bulb है और ये जो बल्ब है फ्रेंड, ये हमारा लोकल कंपनी का led bulb है जो कि आजकल मार्केट में सौ रुपये के चार मिलते हैं। ये लोकल led bulb आपकी लोकल मार्केट में सौ रुपये के कितने मिलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब देखिए फ्रेंड, इस बल्ब के अंदर प्रॉब्लम आ गई है। प्रॉब्लम क्या आई है चलिए पहले वो मैं आपको दिखा दूं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम इसके डिफ्यूजर को खोलेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसके डिफ्यूजर को खोल दिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जो इसका हमारा पैनल है ना, इसके अंदर देखिए ध्यान से, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाओ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जूम करने के बाद आपको प्रॉब्लम साफ साफ नजर आ गई होगी कि यहाँ पे हमारी एक एसएमडी बुरे तरीके से जल गई है और इसी वजह से ये पूरा बल्ब हमारा काम नहीं कर रहा है। तो ऐसे में ये प्रॉब्लम ना ज़्यादातर लोगों के साथ आई जाती है। कई बार ये बल्ब तो दो चार दिन में ख़राब हो जाते हैं, कई बार सालों साल चलते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो प्रॉब्लम आती है ना वो हमारी एसएमडी की आती है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं फ्रेंड, हमें इसे बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। आप इसे बहुत ही कम पैसे के अंदर या फिर कह लो आप बिल्कुल Free में इसे रिपेयर कर सकते हो, बिल्कुल जेन्युइन तरीके से। तो देखिए फ्रेंड, इसे रिपेयर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सेम ऐसा ही कोई ख़राब पैनल लेना पड़ेगा। जैसे कि मेरे पास एक पुराना ख़राब पैनल है, तो हम क्या करेंगे फ्रेंड, जैसे कि ये जो पैनल होते हैं ना ख़राब, तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं इसे उठा के बाहर फेंक देते हैं, क्योंकि इस टाइप के जो पैनल होते हैं उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा एक दो एसएमडी खराब होती है, बाकी सही होती है, लेकिन फिर भी हम उसे फेंक देते हैं। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। जो हमारा पैनल ख़राब हो गया है उसमें से जो एसएमडी आपको सही दिखाई दे, जैसे कि ये बाकी के एसएमडी हमारे सही हैं, तो इसको निकाल के हम इसके अंदर लगा सकते हैं। लेकिन इस एसएमडी को लगाया और निकाला कैसे जाएगा ये हमें सीखना है। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, आपको कुछ भी नहीं करना। सबसे पहले देखिए यहाँ पे हम इसकी वायर को हटा लेते हैं। तो यहाँ पे इसकी दोनों वायर को हम हटाएंगे। ये काम आप घर पे बड़े आराम से कर सकते हो। अगर आप घर पे भी अपने पुराने बल्ब को रिपेयर करना सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल पे जा सकते हो फ्रेंड, एक से एक वीडियो आपको मिल जाएगी led bulb repairing की। तो यहाँ पे मैंने इसकी दोनों वायर को हटा दिया है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो पैनल है ना, इसको हम इस तरीके से देखिए चिमटी की मदद से ऊपर की तरफ उठाएंगे। ये मैंने उठा लिया है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इसकी एसएमडी को निकालना है। ये जो खराब वाली एसएमडी है इसको निकालना है। तो इसको निकालेंगे कैसे, काफ़ी सारे लोगों की यही प्रॉब्लम है। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, सबसे पहले मैं एक टाइल ले रहा हूँ ताकि नीचे की पलाई ना जल जाए मेरी। ये ले लिया। उसके बाद कम से कम फ्रेंड आपके पास ये 60 वाट का सोल्डिंग आयरन होना चाहिए। ये देखिए किसी भी कंपनी का हो चलेगा, लेकिन कम से कम 60 वाट का आपके पास सोल्डिंग आयरन होना चाहिए। उसके बाद देखिए फ्रेंड, मेरे पास ये एक नट बोल्ट है, इसको मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। देखिए आप इसकी जगह पे कुछ भी रख सकते हो, ये मैं इसलिए रख रहा हूँ ताकि ये बराबर हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए, बिल्कुल ध्यान से देखना। अब उसके बाद ये है हमारे पास ये पैनल, हमें इसकी इस एसएमडी को रिप्लेस करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कुछ इस तरीके से इसको रख देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें रख देना है। और रखने के बाद देखिए फ्रेंड, थोड़ा सा आपको वेट करना है, लगभग एक मिनट का वेट करना है ताकि ये पैनल पूरा अच्छे तरीके से हीट हो जाए। और हीट होने के बाद क्या होगा फ्रेंड कि यहाँ पे ये एसएमडी अपनी पकड़ छोड़ देगी। तो मैं इसे थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको इस एसएमडी को निकालना सिखाऊंगा। पहले एक मिनट हो चुकी है तो एक बार हम चेक करते हैं हमारी एसएमडी लूज हुई कि नहीं हुई। तो ये देखिए फ्रेंड, बड़े आराम से हमारी एसएमडी यहाँ पे निकल गई है। अब इसे हमें क्या करना है, बिल्कुल प्यार से हमें इसे हटा लेना है। आपको इसे झटके से नहीं करना, नहीं तो बाकी एसएमडी हमारी निकल के बाहर हो सकती है। अब उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस पैनल को रखेंगे तो इसकी जो सही एसएमडी है उसको हम निकाल लेंगे। जैसे कि इसमें काफ़ी सारी सही एसएमडी हमारी पड़ी है तो इसको हम एक या दो एसएमडी को एक बार निकाल लेंगे। तो थोड़ा सा यहाँ पे अब इसे भी हीट होने देते हैं। तो यहाँ पे ये पैनल भी हमारा हीट हो गया। अब यहाँ पे देखिए इसकी एसएमडी को हम बड़े आराम से पकड़ के निकाल लेंगे। ये देखिए, आप अपनी मर्जी से जितनी चाहो उतनी एसएमडी यहाँ पे निकाल सकते हो। ठीक है, ये हमने इस तरीके से एसएमडी को निकाल लिया। कितना आसान है ना एसएमडी को निकालना। अब उसके बाद देखिए एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है, जैसे कि ये पैनल है हमारा। अब जब हमने एसएमडी को निकाला तो इसके अंदर देखिए आपको दो पॉइंट देखने को मिलेंगे। ये आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है, यहाँ पे गलती कर दी तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए एक जो हमारा पॉइंट है ये थोड़ा सा चौरस है, ठीक है, बड़ा सा डिब्बा है, और ये हमारा पतला सा है। ये पॉइंट आपको समझना है। ये पतला वाला जो पॉइंट होता है ये प्लस का होता है और ये जो चौड़ा सा डिब्बा होता है ये हमारा माइनस का होता है। तो इसी हिसाब से आपको एसएमडी को लगाना है। जब आप एसएमडी लोगे ना उसके पीछे भी ऐसे ही पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए यहाँ पे एक पॉइंट हमारा पतला है, एक चौड़ा है, तो उसी हिसाब से आपको एसएमडी को रखना है। तो हम क्या करेंगे, देखिए इस तरीके से पहले चाहो तो आप पहले भी रख सकते हो, बाद में चाहो तो बाद में भी रख सकते हो। इस तरीके से चलिए हम पहले इस तरीके से जचा देते हैं और जचाने के बाद बस हमें इसको इस तरीके से रख देना है। ये देखिए इस तरीके से हम रख देंगे। अब जैसे ये थोड़ा सा गर्म होगा ना तो ऑटोमेटिक इसके साथ में ये चिपक जाएगा। ये देखिए गर्म जैसे होगा वैसे चिपक जाएगा। यहाँ पे देखिए मेल्ट होगी इसकी सोल्डिंग, मैं साफ साफ देख पा रहा हूँ यहाँ पे। अब ये इसके साथ में सोल्डिंग आराम से हो गया। ठीक है, बस इतना ही काम था हमारा। और उसके बाद चलिए हम इसे निकाल लेते हैं और आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने दूसरी एसएमडी को लगा दिया है और आपको तो पता भी नहीं चल रहा होगा कि यहाँ पे हमने एसएमडी को लगाया है कि नहीं लगाया। इतनी सफाई के साथ यहाँ पे काम होता है, कोई बता भी नहीं पाएगा आपको। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमारा काम हो चुका है। अब उसके बाद देखिए ये जो पैनल है इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं भाई, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको ठंडा होने देते हैं। उसके बाद फिर मैं आपको इसे बल्ब के अंदर लगा के चेक कराऊंगा कि ये हमारा पैनल काम करेगा कि नहीं करेगा। तो फ्रेंड पैनल ठंडा हो चुका है, तो चलिए अब इसे हम दोबारा से बल्ब के अंदर लगाते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप अपना पैनल रिपेयर करते हो या फिर मार्केट से लाके नया पैनल लगाते हो तो डायरेक्ट आपको इसके अंदर फिट नहीं करना, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट इसके अंदर फिट कर दोगे तो ये पैनल फिर से जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए देखिए फ्रेंड आपको इस टाइप की एक हीट सिंक की डिब्बी लेनी है जो कि मार्केट में पंद्रह से बीस रुपए के अंदर मिल जाती है।
इसको आपको ज़रूर लगा लेना है। अगर आप इसे नहीं लगाओगे तो क्या होगा कि आपका बल्ब काम तो करेगा लेकिन जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा यार दस बीस रुपये खर्च कर लो, जब इतना कर ही रहे हो तो ये करोगे ना तो जल्दी से आपका ये पैनल ख़राब नहीं होगा और लंबे टाइम तक ये काम करेगा। तो इस तरीके से आपको अच्छे से इसे लगा लेना है। कुछ भी नहीं है, फटाफट लग भी जाता है। ये भी नहीं है कि आपका ज़्यादा टाइम इसके अंदर ख़राब होने वाला है, एक मिनट भी नहीं लगी है। देखिए ये पूरा अच्छे से लग गया है। इस तरीके से आपको अच्छे तरीके से लगा लेना है। ये हो गया हमारा। अब उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे इस पैनल को देखिए, इसके अंदर ये जो वायर है इसको इस होल से पास कर लेना है। ये जो इसकी दोनों वायर है इसको होल के अंदर से पास करेंगे। ये हमने कर लिया। अब देखिए इस पैनल की खास बात ये रहती है कि इसके अंदर हमें अलग से ड्राइवर सर्किट की जरूरत नहीं होती। इस बल्ब के अंदर कोई भी अंदर ड्राइवर सर्किट नहीं होता। तो यहाँ पे सिंपली बस हमें इसकी वायर को जोड़ना है। अब वायर जोड़ते समय भी आपको प्लस माइनस ध्यान रखने की जरूरत नहीं है इसके अंदर, क्योंकि देखिए ये जो यहाँ से पीछे से वायर आ रही है डायरेक्ट यहाँ पे आ रही है, इसके बीच में अंदर कोई भी ड्राइवर सर्किट नहीं लगा। तो आप कोई भी वायर किसी भी साइड जोड़ सकते हो इस टाइप के पैनल के अंदर, कोई चक्कर नहीं होता। लेकिन जिस बल्ब के अंदर ड्राइवर सर्किट लगा होता है ना, उसके अंदर आपको ये चीज़ देखनी पड़ेगी। अगर आप उल्टा लगा दोगे तो फिर आपका जो बल्ब है वो काम नहीं करेगा, हो सकता है उसका ड्राइवर सर्किट भी ख़राब हो जाए। तो उसके अंदर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। लेकिन इसके अंदर ऐसा कोई भी चक्कर नहीं है, ये हमारा बिना ड्राइवर के काम करता है। ठीक है, तो एक बार को मैंने इस साइड में जोड़ दिया और दूसरी को हम इस साइड में जोड़ेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने वायर को जोड़ दिया है। अब वायर को जोड़ने के बाद देखिए फ्रेंड, अभी भी क्या है कि हमारे पैनल के अंदर लूजिंग है, तो इसके अंदर आपको दो छोटे-छोटे पेच जरूर लगा लेने हैं। अभी मेरे पास पेच नहीं है तो मैं नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन अगर आप इस टाइप का पैनल लगा रहे हो तो पेच लगाना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो फिर से ये बहुत ही जल्दी पैनल ख़राब हो जाएगा। मैं पेच बाद में लगा लूँगा। तो यहाँ पे चलिए अब देखते हैं इसे होल्डर के अंदर लगा के कि जो हमारी प्रॉब्लम है वो सोल्व हुई कि नहीं हुई। तो चलिए इसको हम देख लेते हैं। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, ये मेरा होल्डर है, इस होल्डर के अंदर मैं बल्ब को लगा रहा हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये पैनल हमारा बिल्कुल बढ़िया तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। तो आपने देखा फ्रेंड कि इस पैनल की सिर्फ हमारी एक एसएमडी ये जल गई थी। ये देखिए मैं एसएमडी भी दिखा रहा हूँ, ये एसएमडी हमारी जल गई थी और इस एसएमडी को हमने रिप्लेस कर दिया और पूरा पैनल हमारा यहाँ पे बिल्कुल अच्छे तरीके से अब काम कर रहा है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप भी अपने किसी भी लोकल या गारंटी वाले बल्ब की एसएमडी को चेंज करके दोबारा से उस बल्ब को यूज कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।